खिलाफ ग्रेटर नॉइडर अथोरिटी ने मामला धर्च कर लिया है प्राधिकरण ने 25 लोगों की खिलाफ मुकदमा धर्च किया सूप्रिम कोट के आदिशों के अंदिखी करके अवैद निर्मान यहाँ पर किया जा रहा था शाबेरी में इमारत ढहने से 9 लोगों की मौत हो गई थी 17 जुलाई 2018 हम सब को याद होगी 9 लोगों की दर्दनाक मौत हुई थी जब दो इमारते जमिदोस हो गई थी जगाती शाबेरी और इस समय हम शाबेरी में ही मौजूद हैं हाली में ग्रेटर नौड अथॉरिटी ने मुकदमा लिखवाया है दो मुकदमे दर्ज करवाए हैं जिसमें एक F.I.R. में 11 लोगों पर F.I.R. है दूसरी F.I.R. में 12 लोग नामजद मुकदमा दर्ज है और आप तस्वीरे देखेंगे यहाँ पर अवैद निर्माण अभी धडलले से जारी है आपको बता दे भू माफिया, बिल्डर और कोलोनाइजर के गढ़ जोड से यह जो बिल्डिंग आप देख पा रहे हैं मेरे दोनों तरफ यह तयार की गई है और एक चीज और दिखाना चाहेंगे, मैं कैमरा मैंन से रिक्वेस्ट करूँगा, यह दिखाए यह प्लोटिंग की गई है यह भी पूरी तरीके से अवैद है, यह प्लोटिंग और इसके अलावा यहाँ पर कॉलोनी काट दी गई है कई बहु मुंजिला इमारत बनाई जा रही है और अब मुकदमा दर्च कराया गया जिसमें अवायद रूप से स्टेडियम का निर्मार कराया जा रहा था लेकिन लगातार सवाल उठते रहें, ग्रेटर नौड़ा अथॉरिटी के कारे प्रणाली पर जब शुरुआत में ये निर्मार शुरू होता है तब ही क्यों नहीं रोका जाता है और अब हाल फिलाल में पच्चीस लोगों पर मुकदमा दर्च कराया गया है जिसमें भू माफिया, कोलोनाईजर और बिल्डर है फिलहल निर्माल कारे पर रोक है पूरी तरीके से शाबेरी में घटना हुई थी उसके बाद से सुप्रीम कोट ने यहाँ पर निर्माल कारे पर पूरी तरीके से रोक लगा दिया है इसके लावा रजिस्ट्री पर भी रोक लगाया है रेजिस्ट्री भी हो रही है और दूसरी तरफ निर्माल कारे भी हो रहा है लेकिन अब 25 लोगों पर ये मुकदमा दर्च कराए गया है कैमरामेन बीनु बाजिल के साथ हिमाशु शुक्लान न्यूस जेटीन ग्रेटर नॉइडा और रुकेंगे आपर छोटे सी प्रेक्ट जल्व लॉटे रहे हैं न्यूजेटीम उत्तरप्रदेश उत्तराखन्ट